Hello everyone, I am an English trainer. So welcome back to my YouTube channel. So friends, आज हम made in or made by पे discuss करेंगे. So friends, मेरे किसी भीवर ने मुझे पूचा था कि sir made in का use कैसे किया जाता है sentence में और made by का. So friends, इसी के उपर मैं आप लोगों के लिए एक impressive वीडियो बना रहा हूँ. So friends, आप लोगों से भी मेरे request है. Please वीडियो अन तक जरूर देखिएगा और आप लोग भी copy pen लीजिएगा. जो भी चीज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माधियम से पढ़ाऊँगा. Please note it down. Right friends. So friends, shall we start the class? So friends, जो topic को नाम दिया मैंने या पे use of preposition और part 8 थे friends. Right friends. So friends, जो मैंने या लिखा है, सबसे पहले made in. Made in preposition काम यूज़ करेंगे, जो किसी place से related होता है. कि कहां से ये चीज़ बननी है, कोई place है, इंडिया है, चाइना है, जैपैन है, देरजून है, बैंगलूरू है. Right? Made in के लिए सोब करने के लिए में से place का यूज़ किया जाता है. Right friends. Hoping, आपनों की समझ में आ रहा होगा. Next, made by का यूज़ हमेशा किसी person व्यक्ति या company के दौरा कोई चीज़ बनाए जाती है, या किसी व्यक्ति के दौरा वापे हम made by का यूज़ करते हैं. और made in का यूज़ करते हैं, उस place को describe करते हैं, किस जगवा से ये चीज़ बनी, इंडिया से बनी, या रसिया से बनी, या डैली से बनी, या बैंगलूरू से बनी. Right friends. So friends, for example, this mobile phone is made in India, made in China, made in Delhi, made in Delhi, यहां पर जो यह mobile phone हम बना है, is made in का से बना, चाइन, इंडिया से बना, या चाइना से बना, या डैली से बना, या देरज़ों से बना. ति यह किसी इसको describe कर रहा, place को. Fine, okay friends, ति यहां पर हम in proportion का, made made के साथ in proportion का use करते हैं, कि यहां mobile phone इंडिया में बना. Fine, okay friends, hoping, आप लोगं की समझ में आ रहा होगा, और आप लोगं का doubt एकदम clear हो गया होगा, right friends? So friends, next है made by, made by का use किया जाता है, जब कोई चीज किसी person या अभ्यक्ति या company के गोरा बनाई जाती है, उसके लिए made by का use किया जाता है, right friends? For example, देखे, this pen is made by, this pen is made by Rabi, this pen is made by me, मेरे द्वारा, this pen is made by him, लड़का है तो, him, लड़की है तो, her, or Reynolds, कोई company का नाम है, कि this pen is made by Reynolds company, fine, okay friends? आपकी समझ में आया होगा, कि made का use हमेशा made by का, किसी person या किसी company के लिए made by का, जब कोई चीज किसी company के द्वारा या किसी व्यक्ति के द्वारा बनाए जाती है, तो made by का use किया जाता है, So friends, आपकी समझ में आया होगा वीडियो, बिल्कुल small वीडियो था, थोटा वीडियो था, So friends, यदि आप इस वीडियो की skin install लेना चाहते हैं, So friends, यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है, please like, share and subscribe my YouTube channel, So friends, जिन भी लोग उने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया, please चैनल को subscribe कीजिएगा, उसी के बगल में bell icon है, जो भी नहीं वीडियो बनेगी उसकी notification आप तक पहुंझ जाएगे, So friends, comments box में comments करना न भोलिएगा, So friends, मिलते हैं अगली वीडियो में, till then nice meeting to you, keep practicing, thank you very much.